दोस्तों ather कंपनी की Ather Rizta electric scooter finally आज 6 अप्रैल 2024 आज के दिन ये लॉन्च हो चुकी है। इवेंट हुआ था, उसमें बाकायदा इस गाड़ी के बारे में सारे डिटेल बताई गई है। वो सारे डिटेल को कोलाइड करके मैं ए टू जेड डिटेल इस वीडियो में कम से कम समय में आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। हालांकि उस इवेंट में दूसरी चीजों के बारे में भी बात की है, बट मैं फोकसली ather की rizta के ऊपर ही बात करने वाला हूँ। सबसे पहले बात करते हैं इसके डिजाइन लैंग्वेज। डिजाइन सच में मेरे को बहुत पसंद आया। फैमिली ओरिएंटेड जैसी electric scooter होती है वैसे ही इन्होंने डिजाइन दिया है, ना कि ather 450 सीरीज जैसा, यानी कि बहुत शार्प लुकिंग एजेस, एकदम स्पोर्टीनेस, वैसा कुछ नहीं। ऐसा electric scooter बनाया है जो कि फैमिली में कोई भी चलाए उसके ऊपर आराम से सूट करेगा, यानी इतनी सही गाड़ी बनाई है। डिजाइन टोटली डिफर है, उस पर बहुत काम किया है कंपनी ने, बट इंटरनली काफी चीजें सिमिलर है 450 सीरीज से, like motor and the battery. Motor आपको सेम वही पीएमएसएम मोटर मिलने वाला है, जिसका पावर आउट भी अच्छा खासा है और 80 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मिलती है और यहाँ पे बेल्ट ड्रिवन है। इसके अलावा अगर स्ट्रक्चर वाइज बात करते हैं तो ये स्ट्रक्चर काफी अच्छा है, इसका फ्लोर बोर्ड भी काफी स्पेशियस है। इसके अलावा जो सीट है वो भी काफी चौड़ी है और लंबी है और फ्लैट है। अब फ्लैट इसलिए रखी कंपनी ने क्योंकि कंपनी बोल रही है अगर सपोज करो किसी की हाइट ज्यादा है तो वो भी इस गाड़ी को इजीली चला पाए, क्योंकि उसका पैर आराम से फ्लोर बोर्ड पे आ जाएगा और वो थोड़ा सा सीट में पीछे होके भी बैठेंगे तो भी कोई इशू नहीं होगा। अगर थोड़ा सा स्टेप अप होता है तो बैठने में प्रॉब्लम होती, तो उस चीज का ध्यान रखते हुए कंपनी ने ऐसा डिजाइन रखा है। फ्रंट एंड की बात करें तो फ्रंट एप्रोन में आपको एलईडी हेडलाइट मिलती है, दो डीआरएल्स मिलते हैं और टर्न इंडिकेटर्स दिए गए। छोटा सा एक आपको फ्रंट में वाइजर देखने को मिलता है एंड उसके बाद एक टीएफटी स्क्रीन देखने को मिलती है। एंड जो बटनिंग है वो भी आपको ather 450 सीरीज जैसा ही देखने को मिलता है, सेम बटन यूज किया है ather की rizta electric scooter से। रियर एंड भी काफी इंप्रेसिव लगा, अच्छा लगा। पीछे भी आपको एलईडी सेटअप मिलता है, बट एक राउंडिश सा जो शेप होता है ना वो चीज इस गाड़ी में देखने को मिल रही है। साथ में यहाँ पे रियर में बैकरेस्ट भी दिया है सेकंड पैसेंजर के लिए। अब बात आती है सबसे हाईलाइटिंग चीज, वो है इनकी अंडर सीट स्टोरेज, जो कि सबसे ज्यादा हाईलाइट की जा रही थी। इनका जो अंडर सीट स्टोरेज है वो है 34 लीटर का। ये ज्यादा वाइडर नहीं है लेकिन डीप बहुत अच्छा है, आराम से फुल फेस हेलमेट आ जाएगा। इसके अलावा भी स्पेस काफी अच्छा है। उसके अलावा गंदा कपड़ा होता है ना जिससे अपन गाड़ी साफ करते हैं, उसके लिए भी एक छोटा सा एरिया प्रोवाइड किया जहां पे आप अपने गंदे कपड़े, you know सफाई करने वाले जो कपड़े होते हैं वो वहां पे रख सकते हो। बाकी जो भी चीज है अलग से पूरा बूट एरिया दिया है उसमें रख सकते हैं। इसके अलावा फ्रंट जहां पे आपका फुट रेस्ट है वहां पे एक फ्रंक दिया गया है जो कि 22 लीटर का है, उसमें भी बहुत सारे कंपार्टमेंट है जिससे कि आपकी चीजें अरेंज रहे। तो ओवरऑल जो आपको स्पेस मिलता है चीजें रखने की वो हो जाती है 56 लीटर की। और इसके अलावा एक और चीज उन्होंने डेमोन्स्ट्रेट की है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जो इसका अंडर सीट स्टोरेज है उसमें अगर सपोज करिए आपने बहुत सारा सामान रख दिया तो फिर आप कैरी करने के लिए कोई बैग नहीं लेके गए, तो फिर वो सामान कैसे लेके आप अपने घर तक जाओगे? या तो फिर आपको ऊपर जाना पड़ेगा अपने घर तक, या आपका घर नीचे भी तो घर के अंदर जाना पड़ेगा, बैग लाना पड़ेगा, फिर बैग में सामान रखना पड़ेगा, फिर आप ले जाओगे। तो ather के इसमें सिस्टम कैसा है, जो अंडर सीट स्टोरेज है उसमें बाकायदा बैग सिस्टम भी दिया है, मतलब उसके अंदर एक प्रॉपर एक कवरिंग की है, तो बैग को उठा के सीधे आप ले जा सकते हो और अंडर सीट स्टोरेज वैसे ही रहेगा। ये काफी अच्छी चीज लगी है। इसके अलावा यहाँ पे मल्टीपर्पज चार्जिंग पोर्ट भी दिया है 18 किलोवाट का, It means आप मोबाइल चार्ज कर सकते हो, अपने स्पीकर चार्ज कर सकते हो, लैपटॉप कर सकते हो, मतलब सब कुछ कर सकते हो जो कि आपने अभी तक किसी गाड़ी में नहीं देखी, वो चीज Ather कंपनी ने इस गाड़ी में प्रोवाइड कर दी है। इसके अलावा बहुत सारी चीजें जो मैं आपको बताने वाला हूं। देखो बैटरी सेम है तो बैटरी का मैं लास्ट में बता देता हूं, बट जो जो चीज इसमें दी गई है उसके बारे में बात करते हैं। इसके अलावा इस गाड़ी में आपको दो ही मोड मिलते हैं, जैसे Ather के इसमें चार मोड मिलते हैं, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो मोड है, smart eco and second is the zip mode. Smart eco is very good, मेरे को काफी पसंद आता है। बेसिकली क्या होता है, अगर आप स्लो चलाते हैं तो इको पे चलती है, थोड़ा सा भी स्पीड अप आपको चाहिए, थोड़ा सा पावर सडन चाहिए तो स्मार्ट इको पे आ जाती है, और स्मार्ट इको में क्या है, थोड़ा सा पावर ज्यादा आपको मिल जाता है। तो ये काफी अच्छा है, जिससे आपकी रेंज भी बड़ी रहती है और आपकी गाड़ी इको में अगर पावर चाहिए तो वो भी आपको मिल जाता है। एंड जिप मोड तो भाई इनका सबसे पावरफुल मोड होता ही है इस गाड़ी में। और इसमें जो टॉप स्पीड है that is 80 kilometre per hour. इस गाड़ी में इसके अलावा आपको मिलता है हिल होल्ड, उसके बाद मैजिक ट्विस्ट जो आपने Ather की एपेक्स में देखी है, 450 एपेक्स में देखी है, जो मैजिक ट्विस्ट होता है वो कंपनी ने इस गाड़ी में ऐड कर दी है और इतनी कम प्राइस में रखी है। मैजिक ट्विस्ट के बारे में क्या ही बोलूं, आप लोगों को पता ही होगा, नहीं है तो फिर भी मैं आपको समझा देता हूं। मैजिक ट्विस्ट बेसिकली क्या होता है, आपको ब्रेक लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, आपको ट्विस्ट ऑपोजिट साइड करोगे तो वो ऑटोमेटिकली ब्रेक लगना स्टार्ट हो जाती है। और ये मैजिक ट्विस्ट से होता क्या है, जो रीजन है तुरंत काम करना स्टार्ट कर देता है और ये 100% बैटरी पे भी वर्क करता है और सबसे कम बैटरी पे भी हो जाए तब भी ये वर्क करता है। जबकि दूसरी गाड़ियों में जब 80% होता है तब ही रीजन वर्क करता है, बट Ather ने ऐसा काम किया है कि 100% बैटरी पे भी ये मैजिक ट्विस्ट काम करेगा, रीजन वर्क करेगा। इसके अलावा एक और नई चीज इन्होंने ऐड की है, that is skid control. हाँ जी, स्किड कंट्रोल क्या होता है, फ्रंट व्हील में इन्होंने एक सेंसर लगाया है। वो सेंसर का काम यह है कि फ्रंट व्हील और रियर व्हील सेम स्पीड पे ही होना चाहिए। अगर सपोज करो रियर व्हील काफी तेजी से घूम रहा है तो जो सेंसर है वो बकायदा एक्टिव ड्राइव कंट्रोल को सिग्नल देगा कि फ्रंट टायर इतना तेज नहीं घूम रहा है जितना रियर टायर घूम रहा है, तो उस हिसाब से रियर टायर पे पावर जाएगा। इससे जो स्किटिंग वाला प्रोसेस होता है, चाहे वो पानी में देख लो चाहे कीचड़ में देख लो, तो वो स्किट नहीं होगा और इजीली आप ड्राइव कर पाएंगे। ये एक्चुअल में काफी अच्छी चीज इन्होंने इंट्रोड्यूस की है Ather की Rizta electric scooter. मेरे को लगता है आगे जाके ये Ather की 450 सीरीज में भी ये चीज ऐड करेंगे, जो कि मेरे हिसाब से होना चाहिए। प्लस इस गाड़ी में आपको वही 7 इंच का टीएफटी स्क्रीन मिलेगा, बट यहाँ पे जो लुक एंड फील होता है वो थोड़ा सा डिफर होगा। Ather 450 सीरीज जैसा नहीं होने वाला, थोड़ा सा डिफर करा है इसमें, जिससे कि ये थोड़ी अलग भी लगे। अब बात करते हैं Rizta electric scooter में कितने मॉडल्स है, तो टोटल दो मॉडल है, Rizta S और Rizta Z। S model base model है और Z model इनका टॉप मॉडल है। अब दो मॉडल इसलिए क्योंकि दो बैटरी स्पेसिफिकेशन है। तो यहाँ पे 3.7 किलोवाट आवर बैटरी पैक जो कि Ather की 450 सीरीज में आती है, and second is the 2.9 kilowatt hour battery pack जो कि अगेन Ather सीरीज में आती है। तो सेम बैटरी पैक इन्होंने इसमें यूज किया है। तो वही रेंज की बात करते हैं तो 160 किलोमीटर आपको आईडीसी रेंज मिलेगी 3.7 किलोवाट आवर में, और जो रियल वर्ल्ड रेंज है that is 125 kilometre. And अब बात करते हैं जो दूसरा variant that is 2.7 kilowatt hour battery pack, उसमें आपको रेंज मिलेगी 123 किलोमीटर की आईडीसी और 105 किलोमीटर की रियल वर्ल्ड रेंज। वेरिएंट की बात करते हैं तो Rizta S में आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 2.9 किलोवाट आवर बैटरी पैक, लेकिन Rizta Z जो इनका टॉप मॉडल है उसमें आपको दोनों बैटरी पैक मिलेगी, 2.9 kilowatt hour battery pack और आपको मिलेगा 3.7 किलोवाट आवर बैटरी पैक। दोनों ही गाड़ी में आपको पांच कलर कॉम्बिनेशन मिलने वाले हैं और साथ में डुअल टोन कलर भी इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है। प्राइसिंग की बात करते हैं तो सबसे पहले जो मॉडल आता है Ather की Rizta S, और ये है 2.9 किलोवाट आवर बैटरी पैक और इसमें आपको मिलने वाला है डीप व्यू डिस्प्ले। जी हाँ, यहाँ पर टीएफटी स्क्रीन नहीं है और इसकी प्राइसिंग है one lakh nine thousand nine hundred ninety nine. बहुत ही ज्यादा इंप्रेस हुई इस प्राइस पॉइंट में, क्योंकि इस प्राइस पॉइंट में अगर इस क्वालिटी के साथ कोई गाड़ी आती है तो कोई भी नहीं है, कोई भी नहीं है। बजाज चेतक की प्राइस भी अब बढ़ चुकी है और इन्होंने अभी लॉन्च किया और इस प्राइस पॉइंट में लॉन्च किया है, जो कि भाई किलर प्रोडक्ट हो जाएगा। अगर आपको कोई electric scooter लेना है तो ये एक परफेक्ट गाड़ी अभी के टाइम है जो आप ले सकते हैं। हालांकि इंट्रोडक्टरी प्राइस है, आगे जाके बढ़ाने का सोचेंगे बट अभी तो नहीं बढ़ाएंगे। सेकंड जो वेरिएंट आता है Ather Rizta की Z मॉडल। अब Z मॉडल में 2.9 किलोवाट आवर बैटरी पैक की बात करते हैं तो इसकी प्राइसिंग है one lakh twenty four thousand nine hundred ninety nine. इसमें आपको मिलेगी 7 इंच की टीएफटी स्क्रीन और सारे जो फीचर्स होते हैं गूगल देन जो भी जितने भी फीचर्स है सारे फीचर्स आपको इसमें मिलेंगे। Ather की Rizta Z 2.9 kilowatt hour battery pack, but इसकी रेंज कम है 105 किलोमीटर रियल वर्ल्ड रेंज। अब आता है सबसे महंगा वेरिएंट Ather की Rizta Z, जिसमें आपको 3.7 किलोवाट आवर बैटरी पैक, जिसमें आपको रेंज भी ज्यादा मिलती है 125 किलोमीटर की रियल वर्ल्ड रेंज। इसमें भी आपको 7 इंच की टीएफटी स्क्रीन मिलती है बट इसकी प्राइसिंग है one lakh forty four thousand nine hundred ninety nine rupees. और ओवरऑल देखोगे इनकी जो प्राइसिंग है अभी भी 1.5 लाख के अंदर ही रखी है। Ex showroom price, on road price तो ऑब्वियसली बात है 1.5 लाख के ऊपर चला गया, बट 1.5 लाख के नीचे ही रखा है इन्होंने अपनी गाड़ियों को प्राइस। फेम टू सब्सिडी खत्म हो चुकी, ईएमपीएस सब्सिडी आ चुकी है, उसके बावजूद भी इस प्राइस पॉइंट में गाड़ी लाना बहुत बड़ी बात है। तो गाइस यही कुछ डिटेल था इस गाड़ी के ऊपर। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।